तो अक्टूबर 13 को एसआरएफ का अगर आप स्टॉक प्राइस देखेंगे तो अचानक से गिरा हुआ नजर आएगा। तो दोस्तों हुआ क्या है, यहाँ क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एसआरएफ का क्या बिजनेस है, सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। देखिए 12 अक्टूबर को एसआरएफ का स्टॉक प्राइस बंद होता है 12,560 रुपए में, और उस हिसाब से अगर हम देखें तो 2512 में ये स्टॉक ओपन होगा और उसके बाद फिर ट्रेडिंग होना शुरू होगा, तो स्टॉक ऊपर नीचे जा सकता है। मतलब ये जो स्टॉक है ये बहुत ही नीचे लेवल पर आ, खुलने वाला है 13 तारीख को, अगर आप 12 तारीख के साथ कंपेयर करें तो। इसका रीजन है बोनस इशू। तो कंपनी ने बोनस इशू किया है, तो अब हम उसके बारे में बात करते हैं, उसके कैलकुलेशन के बारे में समझते हैं। देखिए समझ लीजिए आपके पास एक शेयर है एसआरएफ का और 12,560 रुपए आपने इन्वेस्ट किए हैं, ठीक है। तो अब बोनस के बाद क्या होगा, कंपनी ने फोर इस टू वन इस रेशियो में बोनस को इशू किया है। मतलब आपके पास अगर एक शेयर है तो आपको चार शेयर मिलेंगे, ठीक है। तो हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से आपके पास यहां एक शेयर है तो नए बोनस शेयर चार मिलेंगे, तो टोटल शेयर कितने होंगे, चार और पुराना एक शेयर पांच। तो उस हिसाब से 2512 में ये स्टॉक खुलेगा। आपका टोटल इन्वेस्टमेंट उतना ही रहा 12,560 रुपए। ये एक इंपॉर्टेंट ध्यान देने वाली बात है। समझ लीजिए आपके पास 10 शेयर है तो 40 शेयर मिलेंगे तो 50 शेयर हो गया। समझ लीजिए 5 शेयर है तो 20 शेयर मिलेंगे तो 25 शेयर हो गए। तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। समझ लीजिए 8 शेयर है तो 32 शेयर मिल जाएंगे, तो टोटल 40 शेयर हो जाएंगे। तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिल रही होगी दोस्तों। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम ग्रुप की भी लिंक दी हुई है, जहां पर हम इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को हम शेयर करते रहते हैं। आपको वैल्यू जरूर मिलेगी, आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम का भी ग्रुप दोस्तों। अब एसआरएफ का जो बोनस का जो शेयर्स हैं वो क्रेडिट कब होंगे, ये इंपॉर्टेंट है। जैसे ही ये ये जो आप देखेंगे स्टॉक प्राइस तो गिर गया है, लेकिन जैसे हमने कहा कि चार बोनस शेयर आपको मिलेंगे एक शेयर पर, तो डीमैट में उसी दिन नहीं दिखाएगा, ये ध्यान में रखिए। और इनफैक्ट अगले दो तीन दिन में भी आ, नहीं दिखाएगा, ये थोड़ा समय लगेगा। तो इसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। कंपनी का कहना है अक्टूबर 30 तक ये क्रेडिट हो जाएगा। इनफैक्ट जो हमारा एक्सपीरियंस रहा है उतना दिन भी नहीं लगते हैं, थोड़ा जल्दी ही हो जाता है। लेकिन बात वही है कि ये 13 अक्टूबर है तो आप शायद 14 अक्टूबर 15 अक्टूबर जैसा भी होगा आप देखेंगे तो आपको शेयर नहीं मिलेंगे, ये आपको कुछ दिनों के बाद क्रेडिट हो जाएंगे। तो आपको इस चीज को लेकर बिल्कुल नहीं घबराना है। अब किसको ये बोनस शेयर मिलेंगे ये भी ध्यान में रखना है। जिन्होंने भी ये स्टॉक 12 अक्टूबर या उससे पहले खरीदा है एसआरएफ का स्टॉक, उन्हीं को ही बोनस स्टॉक मिलेगा। अब आपने अगर 13 तारीख को स्टॉक प्राइस देखा कि चलिए तो 2500 के पास दिख रहा है, कम स्टॉक है, हम खरीद लेंगे, तो ऐसे में आपको बोनस शेयर नहीं मिलने वाले हैं। तो वो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक तो नीचे जा चुका है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि स्टॉक ऑलरेडी नीचे जा चुका है, इसीलिए 12 तारीख या इससे पहले, और वही चीज मैंने इससे पहले ही बताई कि 12 तारीख या उससे पहले आपने देखा भी, अपने स्टॉक खरीदा भी है तो आपका जो डीमैट है वहां भी दिखाएगा नहीं, कुछ दिन आपको वेट करना पड़ेगा, कुछ 10-15 दिन आप वेट कर लीजिए, जो बोनस शेयर है आपको मिल जाएंगे। अब नया बाइंग प्राइस भी हो सकता है। अब देखिए बहुत सारे इन्वेस्टर है जिन्होंने 6000 में खरीदा हो, 7000 में खरीदा हो, 8000 में खरीदा हो, तो आपका जो बाइंग प्राइस भी जो है वो भी एडजस्ट हो जाएगा। तो चूंकि स्टॉक प्राइस अब गिर चुका है तो उस हिसाब से जैसे 8000 का यहां मैंने एक एग्जांपल लिया है, तो स्टॉक प्राइस भी जैसे आपका एक स्टॉक का प्राइस भी सोलह सौ रुपए हो जाएगा। आपको डिवाइड बाय फाइव करना है, सिंपल यहां पर जो है कैलकुलेशन आपके लिए रहेगी। समझ लीजिए आपने 6000 में खरीदा है तो डिवाइड बाय फाइव कर दीजिए एक स्टॉक, तो आपको कितना बारह सौ रुपए का आपको भाव पड़ गया। कहीं पर भी डाउट हो, कंफ्यूजन हो, कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए दोस्तों। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपके पास वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन, वैल्यूएबल एनालिसिस आपके पास आती रहे। अब कंपनी के बारे में जल्दी से समझ लेते हैं। स्पेशलिटी केमिकल में बिजनेस है, एग्रोकेमिकल फार्मा में, एयर कंडीशन रेफ्रिजरेशन में इनके प्रोडक्ट्स का यूज है, पैकेजिंग फिल्म्स और टेक्स, टेक्निकल टेक्सटाइल्स जो है इसमें ये सब जो बड़ी-बड़ी जो इंडस्ट्रीज है वहां पर एसआरएफ का मेन बिजनेस है। और भविष्य के लिए जो मेन बिजनेस है वो है स्पेशलिटी केमिकल, जहां पर एक अच्छी खासी पाइपलाइन है, agrochemical and pharma, MNC customers का भी ट्रैक्शन है, फ्लोरोकेमिकल का जो बिजनेस है जहां पर जैसे जैसे डिस्पोजेबल इनकम भारत में बढ़ेगी वैसे वैसे ये जो बिजनेस है ये भी ग्रो करता करने का हो सकता है। पैकेजिंग फिल्म का बिजनेस है और वहां पर भी कैपेसिटी यूटिलाइजेशन बढ़ रहा है। तो ये जस्ट बेसिक एसआरएफ के बारे में हमने बताया, जहां पर speciality chemical, fluorochemical business, packaging film का बिजनेस में एसआरएफ का मेन काम है। ए, ये, ये वीडियो का मेरा ऑब्जेक्टिव था आपको ये बताना कि जो बोनस इशू है उसके बारे में डिटेल आइडिया दिखा, दिखाना। जैसे ही क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आ जाएंगे तो उसके बाद एक डिटेल्ड जो रिसर्च है एसआरएफ पर भी हम आपको बता देंगे। दोस्तों आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपके पास ऐसे ही वैल्यूएबल वीडियो आते रहे। धन्यवाद आपके कीमती समय के लिए। Thank you very much दोस्तों। धन्यवाद।